तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूँ जो Samsung का Sound Assistant का ऐप होता है, जो कि साउंड से रिलेटेड कस्टमाइज करने के लिए होता है दोस्तों, उसके अंदर एक नया अपडेट आया है और उसमें कमाल के नए फीचर को जोड़ दिया गया है। जैसा कि आपने देखा होगा, मैंने थंबनेल पे लगा के रखा है जो वॉल्यूम स्लाइडर को लेके, तो बहुत ही शानदार वहाँ पर नए फीचर को जोड़े गए हैं। दोस्तों ये नया अपडेट क्या है और क्या नए फीचर जोड़े गए हैं, तो आज की वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे। दोस्तों चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में।
तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूँ sound assistant के नए अपडेट के बारे में। दोस्तों यहाँ पर मैंने स्क्रीनशॉट ले लिया था। अगर आप जाएंगे अपने गैलेक्सी स्टोर में तो आपको ये वहाँ पर दिख जाएगा, या वहाँ नहीं दिख रहा तो आप अपने प्ले स्टोर में जाएंगे तो वहाँ पर आपको दिख जाएगा। यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों, ये जो नीचे की अपडेट थे ये अभी तक इस मोबाइल पर नहीं आए थे। Samsung ए थर्टी एस में सब अभी रोल आउट हुए हैं। ये नीचे 4.1 वाले और ये 4 पॉइंट ऊपर 1.07 वाले, ये नए फीचर अभी रिसेंटली जोड़े गए हैं। या वो बहुत ही कमाल के जो नए फीचर मुझे लगे दोस्तों, आगे आपको बताने वाला हूँ। तो अब इसको आपको इसको अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के बाद आपको करना क्या है, आपको अपने Samsung के ये जो आपका sound assistant है इसको ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर जैसे ही अपने sound assistant को ओपन करेंगे तो आपको यहाँ पर ऐसा इंटरफेस दिखने वाला है। और यहाँ पर अगर आप जाएंगे अबाउट फ़ोन में, यहाँ पर sorry about sound sound assistant में, तो आप देखेंगे यहाँ पर जो मेरे यहाँ पर अपडेट है, या बोल सकते हैं जो मेरा इसका वर्जन है 4.1.007 करके यहाँ पर ये अपडेट नया हो चुका है। यहाँ पर सबसे पहले जो नया अपडेट आया है वो है वॉल्यूम पैनल को लेके, जो कि मुझे सबसे बेस्ट लगा। सब, सबसे ज़्यादा जो अपडेट है यही है। यहाँ पर आप आएंगे तो आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं वॉल्यूम पैनल को। इसके लिए मैंने पहले से ही एक वीडियो बना रखी है, जिसका लिंक मैं आई बटन पे दे दूंगा, चाहे तो वहाँ पर आप जाके देख सकते हैं। और यहाँ पर जाना है आपको कस्टम पे। कस्टम पे जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे ये एक आपको स्क्रीन दिख रही होगी और यहाँ पर आपको स्लाइडर दिख रहा होगा और नीचे आपको बहुत सारे ये बटन दिए हुए दिख रहे होंगे। दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले जो दिया गया है मूव करने का, अब आप क्या कर सकते हैं, अपने हिसाब से इसको अप या डाउन कर सकते हैं। जिस जगह आपको चाहिए वॉल्यूम स्लाइडर, आप अपने हिसाब से उसको वहाँ पर सेट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आप लेफ्ट या राइट, अगर आपको राइट में चाहिए या लेफ्ट में चाहिए तो आप यहाँ से उसको इजीली मूव कर सकते हैं और अप या डाउन भी कर सकते हैं। मतलब आप जहाँ पर आपको चाहिए अपने हिसाब से उसको कॉन्फ़िगर कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पर आप देख रहे होंगे थोड़ा लाइट है, यहाँ पर आपको वॉल्यूम क्या आपको दिख रहे होंगे कि कितने परसेंट है वॉल्यूम, वहाँ पर आपको लिखा भी हो दिख रहा होगा 30%। अगर आप मैं यहाँ से ऑफ कर दूंगा तो वो वहाँ पर हट जाता है। आप देखेंगे आप इसको यहाँ से अप या डाउन करेंगे तो वो वहाँ से हट जाता है। तो ये भी आपको नया ऑप्शन दिया गया। उसके बाद यहाँ पर आपको जो ये बटन दिखता है फ्लोटिंग वाला, आप इसको यहाँ से हटा सकते हैं, इसकी पोजीशन को चेंज कर सकते हैं। और अगर आप चाहें तो इसको नहीं चाहते तो पूरा आप यहाँ से उसको हटा भी सकते हैं। तो यही सबसे ज़्यादा मतलब जो मेजर चेंज उसमें यही था। उसके बाद अगर आप इसको मॉडिफाई करना चाहें तो आप एक्सपेंडेड पैनल पे जाएंगे। यहाँ पर जाने के बाद इसके जो पैनल आता है आप इसमें भी मॉडिफाई कर सकते हैं। यहाँ पर क्या, अगर आपको यहाँ पर आप देखेंगे ब्लूटूथ वाला आपको दिख रहा होगा, ये ब्लूटूथ की वॉल्यूम के लिए दिया गया। अगर आप नहीं चाहते हैं ये देखिए तो आप हटा दिए, या चाहते हैं तो रखे दीजिए।
उसके बाद ये टूल बार के आपको नीचे फंक्शंस दिए हुए हैं, अगर आप चाहते हैं कि ये आपको चाहिए तो आप इसको ले सकते हैं, नहीं तो उसको भी हटा सकते हैं। और यहाँ पर ऐप वॉल्यूम भी दिए गए, आप ऐप के वॉल्यूम को भी यहाँ से सेट कर सकते हैं। तो ये नए अपडेट्स यहाँ पर दिए गए हैं। अब इनको यूज़ कैसे करते हैं और बता दूँ। आप देख रहे होंगे मैं होम स्क्रीन पे आ गया हूँ। अब मैं यहाँ पर इसको वॉल्यूम को डाउन करूँगा, आप देखेंगे मैंने लेफ्ट हैंड कर लिया था और अब मैं यहाँ से इसको स्वैप करूँगा तो ये ऑटोमेटिक पूरा खुल जाएगा। उसके बाद आप यहाँ से डायरेक्टली शॉर्टकट्स को भी अप्लाई कर सकते हैं। आप देख रहे होंगे आपको सिंपली करना क्या है, जैसे ही मैंने यहाँ पर दबाया आपको दिख भी रहा होगा वहाँ पर वॉल्यूम परसेंट भी दिख रहा है, जो कि मैंने वहाँ से उसको लॉगिन करा था। और आप इसको अप डाउन करेंगे, जैसे मैंने यहाँ पर यूँ करा और आप इसको यहाँ से राइट उसकी तरफ स्वैप कर लेंगे तो यहाँ पर ये ओपन भी हो जाएगा। दोस्तों यही लेटेस्ट अपडेट आया था sound assistant के साथ। उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो thank you.
तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ like ज़रूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो कुछ कमी है तो मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे डायरेक्टली Comment करके पूछ सकते हैं। और हो सके तो आप मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए और अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया दोस्तों, प्लीज़ मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले दोस्तों। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।